Dear Students, Welcome to Even Coaching Center YouTube Channel This video is Profit and Loss Part 4 और इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ ये दो कंशेप्ट्स Successive Discount and Second Discount जैसे कि ये Part 4 वीडियो है तो इससे पहले आपको पहले तीन पार्ट देख लेने चाहिए तो आपको ज्यादा फाइदा होगा तो मैं आपको सजेश्ट करूँगा कि ये देखने से पहले अगर वो पार्ट नहीं देखे हैं तो पहले वो तीन पार्ट देख लो तो इसलिए continue करते हैं successive discount of 10% and 20% are equivalent to a single discount of तो ये जो term यूज हुआ है successive discount successive discount का मतलब है कि लगातार एक के बाद एक discount देना तो दो discount दिये हैं 10% and 20% के तो इस question को हम काफी वेच से कर सकते हैं कि ये दो discount कोन से एक single discount के बराबर है मतलब या तो हम ये दो discount दे या इनके बराबर एक discount दे दे तो बात बराबर रहे वो answer हमने निकाला है तो सबसे पहला वे हम assume कर सकते हैं कि जिस भी चीज के उपर हम discount दे रहे हैं उसका market price है 100 तो जब पहला discount देंगे 10% का तो then इसको 10% कम करो market price हो जाएगा 90 फिर एक और discount देते हैं विकोज ये successive हैं तो 90 के उपर ही इसको 20% discount देंगे तो 90 का 10% is 9 and 20% is 10% का double 18 तो 90 के उपर 18 का discount अब price हो जाएगा 72 तो ये दो discount देने के कारण overall price 100 से 72 आ गया मतलब एक net discount मिल गया 28 परसेंट का तो इस question में answer होगा 28 इसको एक और वे से हम कर सकते हैं कि अगर 10% का discount दिया है तो price को 10% कम कर दिया होगा तो कोई भी चीज अगर 10% कम होगी तो कितने times हो जाएगी तो 10% less means 90 by 100 times हो जाना means 0.9 similarly कोई भी चीज जब 20% कम होगी तो इत वी 0.8 times तो net effect is 0.72 times so again we can see कि पहले सो थी अब 72 होगी 0.72 time होके तो 28% कम होगी which is so a discount of 28% now next एक और वे है जिससे आप इन questions को कर सकते हैं वो और मैं बता देता हूँ कि जब भी ऐसे discount given हो तो आप यह formula भी लगा सकते हो so this is a and this is b so because यह discount है तो discount का मितलब चीज का कम होना तो minus 10 and minus 20 हम यूज करेंगे तो minus 10 into minus 20 negative into negative positive तो यहां पे आपको मिल जाएगा minus 30 plus यहां से मिल जाएगा 2 so then our answer will be minus 28 means a discount of 28% so simple a single discount equivalent to successive discounts of 30%, 20% and 10% तो उसी के जैसा equation है बस इसमें 3 discount है तो उनी वे से हम सारे वे से कर सकते हैं तो सबसे पहले 100 assume कर लेते हैं तो पहला discount 30% तो इस discount के बाद price हो जाएगा 70 फिर एकोर discount 20% तो 70 का 10% है 7 तो 20% होगा 14 तो अब price हो जाएगा 56 फिर एकोर discount 10% का तो 56 का 10% is 5.6 तो अब आप देख सकते हो कि कितना कम हो गया वो net discount होगा तो ये कम हो गया 59.6 sorry 49.6 तो इस case में अब डिसकांट विल बी 49.6 तो दूसरे वे से भी आप कर शकते हो कि 30% कम हो गया means 70 by 100 times means 0.7 20% कम हो गया कोई भी वेल्यू मतलब 0.8 and 10% less again same way 90 by 100 तो 0.9 on solving all these we will get 0.504 so means किसी चीज की वेल्यू पहले 1000 थी अब 504 होगी लेकिन हम percentage जो है वो 100 के base पे solve करते हैं percentage itself means per 100 तो confusion को दूर करने के लिए इस 1000 को 100 बना सकते हैं तो इस 1000 में से जब आप 1-0 हटाओगे तो वहाँ पे एक के बाद point लगाना पड़ेगा means 1-0 हटा दिया और एक के बाद point लगा तो means पहले जो चीज 100 की थी अब वो 50.4 की होगी तो again 49.6 percent discount option D तीसरा जो वे था यह formula वाला तीन के लिए भी एक formula है लेकिन वो याद करने की जरूरत नहीं है आपको आप इसके उपर यह दो वाला formula भी लगा सकते हो जैसे 30 and 20 के उपर अगर यह formula लगाएं तो then we will have minus 44 means a net discount of 44 and then 44 and 10 के उपर हम फिर से formula लगा सकते हैं then we will have minus 49.6 इसी formula से again हमारा answer आजाएगा 49.6 the difference between a discount of 30% and two successive discounts of 20% and 10% difference between a discount of 30% एक discount 30% का यह तो पहला case है और बाकी दो अलग discount 20% और 10% यह दूसरा case कि यह तो एक 30% का discount हो यह दो discount हो इन दोनों के बीच में difference है 144 रूपीज का तो हम देख लेते हैं कि यह दोनों discount किसके बराबर है तो फिर से formula लगाएंगे वही same तो इनका हमें answer मिलेगा 28% तो मतलब situation क्या है कि 30% का discount और 28% का discount इनके बीच में फरक है 144 रूपीज का in terms of percentage इनके बीच में फरक दिख रहा है 2% का और in terms of rupees इनके बीच में फरक है 144 का means 2% is equivalent to 144 और यह 2% किसका 2% marked price का क्यों? क्योंकि यह जो भी discount है यह marked price के terms में होता है discount हम हम marked price पर चेक करते हैं तो यह 2% marked price का 2% of market price is 144 1% will be equal to 77 therefore 100% of market price will be equal to sorry it won't be 77 it will be 72 therefore 100% of market price will be equal to 7200 so now our answer will be option A a company offers 3 types of successive discounts first discount is 25% and 15% मतलब यह 3 types के discount है पहले type के discount में वह 2 discount दे रही है 25% और 15% या फिर एक दूसरे टाइप का discount है कि 30% और 10% या फिर एक तीसरे टाइप का discount है 35% and 5% देखिए आपके exam में generally equations आते हैं तो 95% of times इनका जो sum होता है वो same होता है जैसे 35 and 5 is 40 30 and 10 is 40 and 15 and 25 is 40 सबका sum 40, 40, 40 है तो इस case में आपको solve करने की जरूरत नहीं है Of course, हम solve कर सकते हैं हमारे पास 3-3 method है solve करने के लेकिन इनको solve करने की जरूरत नहीं है आपने जस्ट यह देखना है कि the discount having maximum range will be best जिस discount की maximum range है ज्यादा से ज्यादा दूर दूर तक दोनो उसके discount से जिसे 35 और 5 इसकी range सबसे ज्यादा है so this will be better discount always you can say without solving these cases और अगर solve करना है तो तीनों में से कोई भी मैत्र लगा लीजिये solve हो जाता which of the following successive discounts is better to a customer तो जो concept मैंने दो पर बताया था वो तीन पर भी लागू होता है because यहां पर यह जो दोनों discount है 20, 15 and 10 इनका उपर वाले का sum है 45 और निचे वाले का sum भी है 45 और यह दोनों previous year questions है जो पहले exams में आई है तो फिर से हम यही देखेंगे कि कौन से discount की range सबसे ज्यादा है मतलब जो maximum है and minimum है वो दूर-दूर है कौन से discount में तो 20 और 10 इतने दूर नहीं है जितने 25 और 8 हैं तो of course in this case second is better so option B will be the answer so now we will be doing our next concept that is second discount कि अगर दो discount दिये है किसी चीज के उपर और आपको पहला discount बताया हुआ है या दूसरा discount बताया हुआ है तो आपने the other discount कितना दिया था वो बताना है let us proceed a fan is listed at Rs.1500 and a discount of 20% is offered तो एक friend का mark price है 1500 तो एक discount दिया 20% का तो अब कुछ mark price हो जाएगा and what additional discount must be offered to customer to bring the net price to 1104 तो एक और कितने percent का discount दें कि अप price हो जाए 1104 तो पहला जो discount दिया 20% का तो 1500 का 10% is dead so 150 तो 20% will be 300 10% का दें तो after a discount of 300 the price will be 1200 अब 1200 पे कितना discount दें so we can directly see कि it is 96 less आपको 96 का discount देना पडेगा so 1% of 1200 is equal to 12 so 96 is 8 times 12 बारा आते चान में तो यह 8% होगा फिर so a additional discount of 8% is to be given so in this case your answer will be 8 similar question a shopkeeper gives two successive discounts on an article marked 450 the first discount given is 10% so in terms of rupees it will be 45 so now the price will be 405 now what additional discount should be offered so that the price become 344.25 so if we see here the difference is 60.75 rupees 60.75 कम है यह वाला price यह से 60.75 is what percent of 405 we will have to check this so let us see 100 let us cancel this point and 5 8 5 1 5 1 2 1 5 15 9 1 3 5 9 1 0 0 0 0 0 So 0 is given so we will have a new price here a second discount is given bringing the price down to 8.16 so one more discount will be given the rate of discount is this is a similar question but in this case it will be a little calculative 15% you will remove it will come in points में आएगा फिर से हम points में चेक करेंगे तो इन questions को एक और वे से हम कर सकते हैं suppose कि 12 तो पहले mark price थाई तो उसके बाद 15% का discount दिया तो किसी भी value को अगर 15% कम करेंगे तो it will be 85 by 100 times so first discount is given और एक और जब next discount देंगे तो कुछ ने कुछ तो discount हो गई तो मान लेते हैं कि जो भी discount है हमें पता नहीं लेकिन जो भी discount है उसके कारण हमें x by 100 से multiply करना पड़ा होगा जैसे 15% के लिए 85 by 100 के लिए 85 by 100 से multiply किया उसी परकार किसी ने किसी discount के लिए जो भी है x by 100 से हमें प्रिप्लिप्लाइ करना पड़ा और उसके बाद यह दॉनो डिसकाउंट के बाद इस दॉनो डिसकाउंट के बाद प्रिप्लिप्लाइ करना पड़ा मतलब वो डिसकाउंट पका होगा 20 परसेंट का इन दिस के बाद आंसर विल बी किसी, किसी तवेकर दवेकर लिए टंके बाद छिस्ट्वा डिस्ट्विंट्स के लिए, खिएगित्स के लिए दूनो को तुनर। प्रिविंट्सक्राइब मतलब लिए टी सानवे इन प्रिव एंग ट्रिवेशंग लिएम सक्ट स्ट्स्वाटिक्राइब बीक्र Tribॉएष. जुक्तों करते हैं, जो रुटनायों करते हैं, जो ऍुक्तों करते हैं. झाल झाल